Hey everyone, welcome back to the channel shrejashstories। और यहाँ 12 बजने में 5 मिनट बाकी है और हमारा जो wedding anniversary का जो नाइट सेलिब्रेशन है वो स्टार्ट होने वाला है। तो हमारी शादी को 5 साल हो गए हैं, इसलिए मैंने 5 का जो फायर बलून होता है वो लिया है यहाँ पे और मैं वेट कर रही हूँ 12 बजने का और 12 बजने के बाद केक कटिंग का। तो यहाँ पे जो है मैं Prepration कर रही हूँ थोड़ी बहुत और यहाँ पे जो है थोड़ा सा ये मुझे चॉकलेट मिली है फ़िलहाल। तो अभी जो है 12 बजने के बाद हम इसे केक कटिंग कर लेंगे, उसके बाद सो जाएंगे। तो यहाँ पे 12 बज चुके हैं, केक कटिंग सेलिब्रेशन हो गया है। वीडियोस के नहीं लिए क्योंकि मेरा फ़ोन फ़ोटो में बिज़ी हो गया था, that's why video clip नहीं है। तो अभी मैं सोने जा रही हूँ क्योंकि काफ़ी टायर्ड हो गई हूँ, सुबह जल्दी उठना है। तो good morning guys, good morning तो हो ही गई है, अच्छी मॉर्निंग है। इसी के साथ साथ सुबह सुबह के कामों में भी मैं जल्दी से लग गई हूँ। यहाँ पे मैंने एक तरफ चाय और दूसरी तरफ आलू पालक की सब्ज़ी चढ़ाई है क्योंकि मुझे मेरे हस्बैंड के लिए लंच भी प्रिपेयर करना है, तो इस वजह से जल्दी जल्दी काम हो रहा है। उसी के साथ साथ मुझे आज जो है हलवा, सूजी का हलवा शीरा बनाना है क्योंकि मैं हर बर्थडे, हर किसी के एनिवर्सरी, हर बर्थडे पे जो है वो भगवान को भोग लगाती हूँ हलवा बना के। तो अभी जल्दी से बस इसे करना है, फिर उसके बाद मुझे हलवा बनाना है, फिर रोटी या पराठे ये सब सेकने हैं। यहाँ पे मैंने घी डाल के इसमें थोड़ा सूजी डाल दिया है। सूजी के अच्छे से फ्राई कर लेना है, घी के साथ भून लेना है। स्लाइटली जब इसका कलर चेंज होने लगे, मुझे थोड़ा ज़्यादा भुना हुआ अच्छा लगता है सूजी का हलवा, तो ये अच्छे से ब्राउन हो रहा है। और ब्राउन अच्छे से होने के बाद इसमें पानी डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स वगैरह पहले ही कट कर लिए हैं, पानी डाला, उसी के हिसाब से अपने स्वाद के अनुसार मैंने चीनी डाल दी है। अब इसे सुखवाना है और ये जैसे सूख जाएगा, थोड़ा थोड़ा पानी रह गया है तो मैं ड्राई फ्रूट्स और श्रेडेड कोकोनट डाल दिया है, इससे फ्लेवर अच्छा आता है। और पानी बस थोड़ा सुखा लेना है। ऑलमोस्ट हलवा रेडी हो गया है। अब इसे हम पहले भगवान को भोग लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने निकाल लिया है भगवान के भोग के लिए। अब उन्हें पहले भोग लगाएंगे, उसके बाद हम फिर इसे खाएंगे। तो यहाँ पे मैंने सबको दे दिया है और ब्रेकफास्ट अपना भी कर रही हूँ क्योंकि सुबह में काफ़ी टाइम हो गया है, तो ज़्यादा देर मुझे भूखा नहीं रहना चाहिए, तो इस वजह से मैं जल्दी से ब्रेकफास्ट ख़त्म कर रही हूँ।
Hi guys, welcome back to the channel shrejashstories। मैं हूँ श्रेया और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Prepration स्टार्ट हो गई है क्योंकि today is my wedding anniversary and plus my baby shower. तो दोनों आज के ही दिन डिसाइड हुआ है, तो आज ही होगा 1st of Feb. तो हमारी शादी को भी काफ़ी दिन है और baby shower भी है, तो we are really very excited. तो सुबह की जो भी तैयारी थी वो मैंने आपको दिखाई। सुबह सुबह में बहुत जल्दी जल्दी काम करना रहता है, इस वजह से पूरा नहीं शूट कर पाए, तो वो भी सब हो गया। खैर नाश्ता बना लिया, खिला दिया, खा लिया।
उसके बाद हस्बैंड का लंच भी उनको दे दिया। तो लंच बहुत ही सिंपल है क्योंकि पार्टी तो शाम को होगी, इसीलिए सबका मन था कि अभी लाइट खाने का, कि शाम को जो भी अच्छा खाना रहेगा वो सब उस वक्त खाएंगे। तो अभी फ़िलहाल मैं मंदिर जाकर भी आ गई हूँ। मंदिर का कुछ शूट नहीं कर पाई, बड़ी जल्दी में निकली और बड़ी जल्दी में चली आई। और यहाँ साईं बाबा मंदिर में गई थी और गणपति जी के मंदिर गई थी। तो <laughs> पीछे देखिए मेरी शादी के दिन की फ़ोटो भी लगी हुई है। तो अभी जो है ना, अभी जो काम है मुझे करने, जो क्योंकि आपको पता है मैं सुंदरकांड का पाठ करती हूँ, तो आज है ट्यूसडे, तो वो भी मुझे करना है। फिर इसके बाद जो है लंच तो मैंने बना कर ही रख लिया है और डेकोरेशन करना है, टाइम जाएगा डेकोरेशन में। We don't have any idea कि हमको क्या डेकोरेट कैसे करना है। डेकोरेशन का तो मैंने आपको दिखा ही दिया था इसके पहले के व्लॉग में, baby shower वाली प्रिपरेशन में, कि मैंने अमेज़ोन और मीशो से डेकोरेशन का सामान जो है वो ऑर्डर कर लिया था पहले ही। वो कन्वीनियंट मुझे ज़्यादा लगा कि आपको पूरी किट मिल जाती है, आपको जो चाहिए आप देख के ले लो। एक एक चीज़ अगर आप लोगे तो बाहर वो महंगी भी पड़ रही थी और कहीं कुछ मिल रहा था, कहीं कुछ नहीं मिल रहा था, कहीं कुछ था ही नहीं, तो इस वजह से ये ज़्यादा कन्वीनियंट था ऑनलाइन शॉपिंग। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगी, अभी जब हम लोग डेकोरेशन करने जाएंगे then उसके बाद मैं आपको अभी मिलती हूँ थोड़ी देर।
तो लंच के टाइम जो है वो हो जाने के बाद फिर यहाँ पे मैं देखिए फुलाने बैठ गई। जितने फॉइल बलून है पहले वो फुला रहे हैं, ताकि दोपहर से करते करते डेकोरेशन में टाइम लगता है, तो धीरे धीरे फिर बलून फुलाने में और टाइम लगेगा। और मुझे काफ़ी भी टाइम लगा, मेरी सिस्टर दोनों मिलके ये काम कर रहे थे और मैं यहाँ बलून फुला रहे हैं, बलून बांध रहे हैं और दिमाग भी लगा रहे हैं कि किस तरह से हमको सेट करना है। तो यहाँ देखिए बहुत सारे बलून फुला लिए, I think 100 of the pieces of balloon थे जो काफ़ी ज़्यादा थे। हमने कुछ बचा लिए क्योंकि अब बहुत ज़्यादा थक भी गए थे और थोड़ा थोड़ा डेकोरेशन हमने करना स्टार्ट कर दिया है। इधर शाम भी हो रही थी, तो यहाँ पे मैं जो है भगवान जी को भोग लगाया और लड्डुओं का, और इसी के साथ साथ सुंदरकांड का पाठ भी करना था। भगवान को फूल ये सब अर्पित कर दिया और उसके बाद सुंदरकांड का पाठ कर लिया। फिर उसके बाद जो शाम की पूजा होती है, शाम का जो दीपक जलाना होता है वो सब कर लिया। यहाँ हमारे ये वाले काम सारे जो हैं डेकोरेशन वगैरह ये सब हो चुके थे। अब आपको दिखा देते हैं डेकोरेशन किस तरह से पूरा लुक वाइज दिख रहा है। तो ये पूरा हमने जो है बलून वगैरह ज़्यादा भी हो गए थे, पूरा रूम ही डेकोरेट कर दिया एक तरह से, और अपने दिमाग से किया है कि किस तरह से हम करें कि भरा भरा लगे, तो हमने इस तरह से किया। सेंटर में फॉइल लगाया, इधर उधर हर वॉल पे जो है बलून सेट किया, थोड़ा सा टेबल पे भी सेट किया, और baby shower वगैरह ये सब तो आप देख ही रहे होगे, उसके बैनर वगैरह। तो इस तरह से हमने करा। हमको बज गए इसमें 6 बज गए थे, 6 6:30 लगभग लगभग हो गए थे। इस सबको डेकोरेशन में काफ़ी टाइम लगता है, अगर आपके पास ज़्यादा लोग हो ना तो ये काम जल्दी हो जाता है, और एक दो लोगों में तो टाइम लग जाता है ये।
तो ये सब करने के बाद अब मुझे होना था रेडी, क्योंकि मुझे वही अब इसके बाद रेडी होना ही सबसे बड़ा टास्क था। तो फ़िलहाल मैं अभी दिखा देती हूँ और पिंक एंड ब्लू के थीम में। तो ये ब्लू कलर की, नेवी ब्लू कलर की मेरे हस्बैंड की शर्ट है, तो थीम को देखते हुए ये मैंने उनके लिए चूज़ किया। और अपने लिए इस तरह की पिंक कलर की मिडी, जो कि काफ़ी बेबी पिंक कलर है, बहुत अच्छा लग रहा था, तो ये मैंने अपने लिए चूज़ किया। ये मेरी सिस्टर का है मिडी, तो ये न्यूट्रल कलर है ग्रे कलर में, तो उसने ये पहना था। यहाँ मैं हल्का हल्का मेकअप कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा अभी आजकल मेरा ज़्यादा मेकअप करने का मन नहीं होता, पहले बहुत होता था मेकअप के लिए मैं कुछ भी टाइम निकाल के करती थी, मगर अभी उतना मन नहीं करता। I don't know, पता नहीं मैं ज़्यादा थक जाती हूँ, एग्जॉस्टेड हो जाती हूँ किस लिए। तो यहाँ थोड़ा मैं लाइट ही मेकअप कर रही हूँ, जल्दी जल्दी करने की कोशिश कर रही हूँ।
तो this is my dress, ये पिंक कलर में है और सब मैचिंग है, मेरा फ़ोन का कवर भी मैचिंग है। और ये अभी मैंने बाल बांधे हैं जो कि मैं खोल लूँगी। और मैंने यहाँ पर इस पर बेल्ट अप्लाई और हाईलाइट करने के लिए इस ड्रेस को थोड़ा सा बेल्ट अप्लाई किया है। Then I am ready for my baby shower and wedding anniversary. Makeup light ही किया, कुछ इतना खास नहीं किया है, जल्दी जल्दी में किया है। So let's start the party. ये
तो अभी जो मेरे हस्बैंड और मेरी सिस्टर जो है वो केक वेक वगैरह सब लेकर आए हैं, सेट हो गया है। और मैं थोड़ा सा आपको दिखा रही हूँ अपने ड्रेस का कलर, I don't know आपको दिखा या नहीं। तो ये बहुत ही सुंदर बेबी पिंक, बहुत ही लाइट सा फैब्रिक है, बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे हम Prepration स्टार्ट कर रहे हैं। पहले wedding anniversary का केक हम कट कर रहे हैं, तो क्योंकि 5 साल हो गए हैं, ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो ये हमारा wedding anniversary केक है जो कि रेड वेलवेट चीज़ केक है, जो हम लोगों को बहुत पसंद है। तो ये केक कटिंग सेरेमनी हो रही है फर्स्ट wedding anniversary की। Then यहाँ पे हम एक दूसरे को केक खिलाएंगे और एक दूसरे को खिलाने के बाद फिर हम अपने सारे फैमिली मेम्बर्स को भी हमने केक खिलाया है। और उसके बाद जो है, इसके बाद हमारा baby shower का जो केक कटिंग सेरेमनी था वो हुआ। हमने baby shower का अपना केक काटा जो कि था वाइट फॉरेस्ट। और इस पर मैंने इस तरह का ये जो शूज़ हैं, क्या वो छोटे बच्चों के बेबी शूज़, वो लगाएं। तो यहाँ पे हम एक दूसरे को फिर से केक खिला रहे हैं। तो हमने ज़्यादा एक तो लोगों को बुलाया नहीं था, सिर्फ खुद के ही थे, फैमिली मेम्बर्स ओनली। यहाँ पे मैं अपने मदर इन लॉ, सिस्टर को, सबको केक खिला रही हूँ। Then मुझे पता नहीं ज़्यादा baby shower में होता क्या है, तो इस वजह से हमने जो सोचा या ख़ुद से थोड़ा बहुत उसमें अपने आइडियाज़ डाले कि हाँ ऐसा हो सकता है। बहुत सारी चीज़ें लोगों को खिलाई जाती हैं, तो मुझे जो जो पसंद थी मैंने कुछ कुछ छाँट ली थी। वही जैसे ये बिस्किट है बेकरी वाली, वो मुझे बहुत पसंद है, तो वो मुझे खिलाया जा रहा है। इसी के साथ साथ कप केक्स हैं वनीला फ्लेवर में, तो वो भी मुझे बहुत पसंद है। आजकल कप केक अच्छे लग रहे हैं, तो वो भी मैं खा रही हूँ। Then इसके बाद जो है लड्डू जो हैं वो भी मुझे पसंद है, बेसन के लड्डू, तो वो मैं खा रही हूँ। तो इस तरह से जो जो अच्छी अच्छी चीज़ें थी तो वो मीठी चीज़ें वो मुझे खिलाई गई। और ये चॉकलेट्स थी, तो चॉकलेट्स अभी नहीं खाने मन हो रहा था तो वो मैंने ऐसे ही ले ली। और यहाँ पे आप देख रहे होगे अभी भी चीज़ें यहाँ पे हैं और इन्हें हटाना है। और इसी के साथ साथ जो है इनको हटाने के बाद हमने अपना खाना ऑर्डर किया है, जो कि हमारा डिनर है वो हमने ऑर्डर करके रखा है, हमने बनाया नहीं था, कुछ का टाइम भी नहीं था और हमारे पसंद की चीज़ें थी तो हमने ऑर्डर करना ही बेहतर समझा। तो ये हमने स्विगी से ऑर्डर किया था। मैं आपको बताती हूँ क्या क्या है हमारे मेन्यू में। अभी मैं यहाँ पे एक साथ निकाल लेती हूँ पहले सारी चीज़ें ताकि मैं सब ना हो। और यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें अच्छे से हमने निकाल के रख ली हैं। Then अब हम आपको बताते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं। यह है पनीर टिक्का मसाला, यह है वेज स्प्रिंग रोल, यह है पनीर साते और ये है पनीर मक्खन वाला। और इसी के साथ साथ हमने चीज़ कुलचा एंड बटर नान और जो है मटर पुलाव ये मंगाया है। और इसके बाद यहाँ हम अपना डिनर एंजॉय कर रहे हैं, पहले स्टार्टर से एंजॉय कर रहे हैं। चाइनीज़ भी मेरा थोड़ा खाने का मन था इसलिए वेज स्प्रिंग रोल मैंने ऑर्डर किया, बहुत टाइम बाद खा रही हूँ एक्चुअली। और यहाँ पे हम अपना डिनर एंजॉय करते हैं।
सो गाइस, यहाँ था हमारा baby shower, जो बिल्कुल प्राइवेट सेरेमनी थी, ज़्यादा कोई लोग नहीं, सिर्फ घर के ही लोग थे। और आप देख सकते हो मेरा मेकअप, यहाँ मैंने बहुत जल्दी जल्दी में फिंगर से ही करा है। और यहाँ पे जितनी भी सारी फ़ोटोशूट हमने करा ली है वो आपको इंस्टाग्राम पे देखने को मिल जाएगी। इंस्टाग्राम हैंडल आपको मिल जाएगा स्क्रीन पे, आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। कुछ कुछ मैं यहाँ भी डाल दूँगी। और अच्छा दिन था, काफ़ी अच्छा दिन था, बहुत टायर्ड भी था बट मज़ा भी बहुत आया। और आप लोग भी प्रे करिएगा मेरे बेबी के लिए और मेरे लिए, मेरी फैमिली के लिए। और बेबी को ब्लेसिंग्स शावर ज़रूर दे दीजिएगा मेरे baby shower में। I am really very excited क्योंकि हमने पहली बार किया है, बहुत मज़ा आया है, रियली रियली वेरी हैप्पी। और खाना वाना तो हमने खा लिया, डिनर भी अच्छा था, सब कुछ अच्छा था। एंड ऑफ the day सब कुछ अच्छे से हो गया। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो, व्लॉग अच्छा लगता हो और प्रेगनेंसी से जुड़े ऐसे और भी व्लॉग और वीडियो आप देखना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी के साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी करते जाइएगा। अभी यहाँ पे तो मैं इसे यहीं छोड़ के जा रही हूँ। डेकोरेशन वगैरह भी बहुत अच्छी हुई थी और सब पैसा वसूल था। और तो चलिए अब हम लोग सोने जा रहे हैं। Bye bye, good night, love you, see you soon.